सो गाइस, स्वागत है आपका ACC Deffence Academy में। कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब ठीक होंगे एंड अपनी प्रिपरेशन को बहुत बढ़िया से कर रहे होंगे। तो यहाँ पे आज मैं आपके लिए जनरल साइंस के Chemistry पोर्शन में से मोस्ट इंपॉर्टेंट One Liners लाया हूँ। ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और साथ में मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं फॉर ACC 131 एंड 132। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो रहने वाली है। So let's start the video. सीधा आता हूँ फर्स्ट स्लाइड पे। सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, uh, which is the property of ammonia. तो यहाँ पे हमें अमोनिया की प्रॉपर्टी पूछी गई है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अमोनिया गैस हो या हमारे पास लिक्विड फॉर्म में हो तो इसका नेचर कैसा होता है, ये बेसिक नेचर होता है। और बेसिक नेचर होता है जिसकी वजह से ये क्या करता है, ये रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो, अ, फर्स्टली आपको पता होना चाहिए कि लिटमस पेपर क्या होता है। लिटमस पेपर हमारे पास एक ऐसा इंडिकेटर होता है जो हमें बताता है कि एक्वा सोल्यूशन एसिड है कि बेस है। ठीक है, अगर हमारे पास, अ, एसिड होता है देन वहाँ पे ब्लू लिटमस पेपर रेड में कन्वर्ट हो जाता है, और अगर, अ, हमारे पास वो बेस है then red litmus paper blue में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो अमोनिया हमारे पास एक बेस है तो ये क्या करता है, ये रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करता है। ठीक है, ऐसे हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड है, एच सी एल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, ये क्या करते हैं, ये रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करते हैं बिकॉज ये हमारे पास क्या है, एसिड है। ठीक है, तो यहाँ से आपको अगर डायरेक्टली पेपर में पूछा जाता है कि, अम, कोई आपको एसिड दिया गया है या कोई बेस दिया गया है लाइक एन ए ओ एच, जैसे एन ए ओ एच एक बेस है, तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि एन ए ओ एच क्या करेगा, लेट, रेड लिटमस को ब्लू में करेगा कि ब्लू लिटमस को रेड में करेगा, बिकॉज जनरली इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है biodegraded waste can be converted into useful material with the help of. तो यहाँ पे बोला गया कि बायोडिग्रेडेड मटेरियल को एक यूजफुल मटेरियल में कन्वर्ट किया जाता है, और ये कन्वर्ट कौन करता है, ये भाई बैक्टीरिया करते हैं या फिर माइक्रोब्स करते हैं। ठीक है, और इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है जिसमें बायोडिग्रेडेड वेस्ट को, अ, यूजफुल मटेरियल या मैन्योर में कन्वर्ट किया जाता है, तो इस प्रोसेस को कंपोस्टिंग कहते हैं। तो यहाँ पे से आपके दो क्वेश्चन निकलते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The process of solid, uh, sorry, the conversion of solid directly into vapour, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। तो यहाँ पे पूछा गया कि सॉलिड जब, अ, वेपर स्टेट में कन्वर्ट होता है तो उस स्टेट, उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, that process is known as sublimation. ठीक है, कोई भी सब्सटेंस अपने सॉलिड स्टेट से डायरेक्ट अगर वेपर स्टेट में कन्वर्ट होता है तो उस प्रोसेस को सब्लिमेशन कहा जाता है। जनरली हमारे पास जैसे वाटर है, वाटर, अ, अगर सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है, ऐसे बर्फ है, अगर हम उसको हीट प्रोवाइड करेंगे तो वो फर्स्टली लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा, देन हम अगर कंटिन्यूस हीट उसको प्रोवाइड करेंगे तो फिर वो गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होगा in the form of water vapours. But, अ, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो, अ, डायरेक्टली सॉलिड, अ, स्टेट से वेपर स्टेट में कन्वर्ट होते हैं। जैसे हमारे पास ड्राई आइस है, जैसे हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, जैसे नेप्थलीन है, इनको जब हीट किया जाए तो ये क्या करते हैं, ये सॉलिड से डायरेक्टली गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं और इस प्रोसेस को सब्लिमेशन कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हु डिस्कवर्ड एक्सरेज? तो एक्सरेज को डिस्कवर किसने करा था? तो, अ, डब्ल्यू रॉन्टगन थे जिन्होंने एक्सरेज को डिस्कवर करा गया था, ठीक है। अब इनको आपको पूछा जा सकता है कि कब किया था, तो 1895 में इन्होंने डिस्कवर करा था और 8 नवंबर, ठीक है, जो कि डेट है 8 नवंबर 1895। ये एक, अ, जर्मन फिजिस्ट थे, अ, अ, डब्ल्यू रॉन्टगन, ठीक है। और साथ ही में, अ, एक्सरेज को एक्सरेज क्यों कहा जाता है, ठीक है, क्यों कहा गया था उस टाइम 1895 में? बिकॉज ये इनकी, अ, एक्सरेज की डिस्कवरी तब हुई थी, तो एक्सरेज के बारे में किसी को भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं गई, अ, नहीं थी, तो एक, ये एक अननोन टाइप ऑफ रेडिएशंस थी, तो इसलिए इनको एक्स कहा गया था। जैसे मैथमेटिक्स में भी किसी चीज़ को, एक आर्बिट्रेरी थिंग को एक्स से सपोज करा जाता है, तो उसी तरह यहाँ पे इन रेडिएशंस को भी एक्स से सपोज करा गया, इसलिए इनको एक्सरेज नाम इनको दिया गया था। तो डायरेक्टली आपको पूछा भी जा सकता है, ठीक है। अ, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अ, what is the pH of acid rain? तो एसिड रेन का पीएच कितना होता है? तो एसिड रेन का पीएच फर्स्टली बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि कोई भी एक्वा सोल्यूशन जिनका पीएच 7 से कम होता है उनको एसिडिक कहते हैं, और कोई भी एक्वा सोल्यूशन जिनका पीएच 7 से ज़्यादा होता है, लाइक 8 9 10 11, 7 से 14 तक जिनका होता है उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें बेसिक सॉल्यूशंस कहा जाता है, ठीक है। और 7 वाले को जिनका एग्जैक्टली 7 होता है उनको न्यूट्रल कहा जाता है। तो यहाँ पे अगर एसिड रेन पूछा गया तो इसका हमें हिंट मिलना चाहिए कि 7 से तो कम होगा, तो इसका सही आंसर क्या रहेगा, 5.5 और लेस, ठीक है। और अगर आपको पूछा जाता है कि टिपिकल एसिड रेन या जनरली एसिड रेन का पीएच कितना होता है, तो भाई वो 4 होता है, ठीक है। तो एक मतलब एक इसका, अ, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती, बट 5.5 से कम ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which acid is mainly in curd? Curd में कौन सा एसिड पाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, लैक्टिक एसिड पाया जाता है कर्ड में, ठीक है। अब कर्ड किससे बना होता है? मिल्क से बना होता है, तो इसलिए इसको मिल्क एसिड भी कहा जाता है, ठीक है। Lactic acid is also known as milk acid. Formula अगर आपको पूछा जाए, molecular formula for lactic acid is C three H six O three, important है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The gas use to cook green fruits is called. वो गैस जो कि, अ, क्या करती है, ग्रीन फ्रूट्स को, कचे हुए, अ, फ्रूट्स को पकाती है, उस गैस को क्या कहा जाता है? दैट गैस इज इथाइलिन, ठीक है। अब आपको इथाइलिन का मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछा जा सकता है, that is C two H four. अब ये गैस क्या करती है, अ, ग्रीन फ्रूट्स को क्या करती है, कुक करती है, पकाती है। और ये बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज में वर्ल्ड वाइड इसको यूज़ किया जाता है फ्रूट्स को पकाने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। ये हमारे पास एक आर्टिफिशियली राइपन है, अ, जो कि क्या करते हैं, फ्रूट्स को पकाती है, that is ethylene gas. Next one is the primary gold purity is, uh, primary gold हमारे पास जिसकी सबसे ज़्यादा प्योरिटी होती है वो कौन सा गोल्ड होता है, वो 24 कैरेट गोल्ड होता है।
ठीक है। और इसकी प्योरिटी कितनी होती है आप नोट कर सकते हो, 99.9% तक इसकी प्योरिटी होती है, ठीक है। इसमें कोई भी एडिशनली कोई भी और मेटल नहीं होता, ठीक है। तो 99.99% तक इसकी प्योरिटी होती है, सबसे प्योर गोल्ड इसको कंसीडर करा जाता है। बट ये आपको पूछा जाता है कि, अ, ज्वेलरी के लिए 22 कैरेट गोल्ड का यूज़ क्यों किया जाता है, ठीक है। ये, ये भी मैं आपको बता दूं, तो 22 कैरेट गोल्ड का यूज़ किया जाता है ज्वेलरी के लिए बिकॉज 22 कैरेट गोल्ड ज़्यादा डक्टाइल होता है, ज़्यादा हार्ड होता है, ठीक है। और इसकी प्योरिटी कितनी होती है ये भी आप नोट कर सकते हो। इसकी प्योरिटी, प्योरिटी होती है 22 कैरेट गोल्ड की 91.6% तक, ठीक है। सो 91.6% तक इसकी प्योरिटी होती है। सो इसको 916 गोल्ड भी कहा जाता है, 916 गोल्ड भी, अ, 22 कैरेट गोल्ड को कहा जाता है। नेक्स्ट वन इज, अ, सर्पसील। सर्पसील क्या है? ये एक ट्रैंकुलाइजर है। फर्स्टली ट्रैंकुलाइजर होता क्या है? ट्रैंकुलाइजर, अ, एक ड्रग होता है जो क्या करता है, जिसके कामिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। कामिंग इफेक्ट मतलब जो स्ट्रेस को ख़त्म करता है, जो इरिटेशन को ख़त्म करता है, ठीक है। और ट्रैंकुलाइजर जो टर्म थी ये आई थी 1953 में, ठीक है। और सर्पसील एक ट्रैंकुलाइजर है। अब इसके यूजेस क्या हैं? तो सर्पलाइजर, इसकी टेबलेट्स भी आती हैं। ये क्या करती हैं? बीपी को रिड्यूस करती हैं, साथ में ये स्ट्रेस को ख़त्म करती हैं, फॉर शॉर्ट टर्म इरिटेशन को भी ये ख़त्म करती हैं, ठीक है। अ, इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे यूट्यूब पे जो आपकी क्लासेस चल रही हैं, अ, यहाँ पे जो लेक्चर्स आ रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बट अगर आप चीज़ों को थोड़ा सा डिटेल में करना चाहते हो, प्रॉपर स्ट्रैटेजी से करना चाहते हो, तो यहाँ पे आप ACC Deffence Academy के कोर्स में आप इनरोल हो सकते हैं और अपने ऑफिसर बनने का सपना पूरा कर सकते हैं। तो कोर्स के रिलेटेड मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको दे दूँ कि अगर, अ, आप कोर्स में इनरोल होते हैं तो आपको फुल पीडीएफ नोट्स मिलेंगे जो कि हर एक सब्जेक्ट के रहेंगे, बिकॉज, अ, बहुत सारे कैंडिडेट्स के पास टाइम नहीं होता है, ड्यूटी पर्सन ज़्यादातर होते हैं, तो, अ, आप पीडीएफ नोट से भी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। But at the same time आपको पीडीएफ नोट से हर चीज़ समझ नहीं आती है, तो उसके लिए यहाँ पे हमने आपके लिए डेली लाइव क्लासेस भी अरेंज करी हुई हैं जो कि रात को 9 से लेकर 11 बजे तक रहेंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको हर एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, आपके डाउट क्लियरिंग सेशंस रहेंगे और एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी से आपको प्रिपरेशन करवाई जाएगी, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप लाइव क्लासेस भी नहीं देख पा रहे हैं फिर भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज उन लाइव क्लासेस की वीडियोस आपको ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन पे मिल जाएंगी। तो अपने टाइम के अकॉर्डिंग संडे मंडे जब भी आपको टाइम लगता है तो देन आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही previous year questions, mock test, हर चीज़ आपको प्रोवाइड करी जाएगी, पर्सनल गाइडेंस भी आपको प्रोवाइड करी जाएगी। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको हमें व्हाट्सएप करना है 8120745966, बिकॉज यहाँ पे डिटेल्ड वे में यूट्यूब पे चीज़ों को करवाना पॉसिबल नहीं होता, तो उसके लिए यहाँ पे आप कोर्स में एनरोल हो सकते हैं, ठीक है।
तो इसके साथ ही एक चीज़ और बता दूं कि आपका एग्ज़ाम 5 जुलाई 2024 को है, तो एग्ज़ाम डेट को नोट कर लो फर्स्टली, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास सिर्फ 2 मंथ का टाइम बचा हुआ है, तो अगर आप ACC 131 में अभी कोर्स में ज्वाइन होते हो तो 50% यहाँ पे अभी ऑफ भी चल रहा है, क्योंकि लिमिटेड सीट्स सिर्फ पेंडिंग बची हुई हैं। तो यहाँ पे आप कोर्स में Enroll हो सकते हैं। साथ ही में आप प्ले स्टोर से आके ACC Deffence Academy की एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आपको full PDF notes, recorded videos, daily live classes, mock test, हर चीज़ यहाँ पे मिलेगी। इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब से कोई भी लेक्चर आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी बुक से आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो हम पढ़ाएंगे सिर्फ आपको वही करना है। और अगर आपको टॉप 500 रैंकिंग में आना है, और गारंटीड आप टॉप 500 रैंकिंग में आएंगे, ठीक है। हम यहाँ पे वीडियो को, इंपॉर्टेंट वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। Who coined the term atom, तो यहाँ पे हमें क्या पूछा गया कि एटम टर्म किसने दी थी, तो इनका नेम था डेमोक्राइटस। ये कौन थे? ये ग्रीक फिलोसफर थे जिन्होंने ये टर्म दी थी एटम। बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म थी ये Chemistry फील्ड में, और इन्होंने कब दी थी? अराउंड 400 बीसी में दी थी, ठीक है। अब इन्होंने, इनकी थ्योरी क्या थी, इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि अगर हम क्या करें, किसी पार्टिकल, किसी पार्टिकल को अगर हम फर्दर डिवाइड करते रहें, उन, उसको तोड़ते रहें, मैटर के किसी भी पार्टिकल को हम अगर तोड़ते रहें, ठीक है, तो एक पॉइंट पे वो डिवाइड होना, वो टूटना बंद हो जाता है, तो उसी पार्ट को एटम कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि एटम इंडिविजुअल है, वो ब्रेक नहीं हो सकता, ठीक है ना। सबसे छोटे पार्टिकल को एटम कहा जाता है, वो फर्दर ब्रेक नहीं हो सकता। तो ये इसके पॉस्टुलेट्स थे जो कि डेमोक्राइटस ने जो थ्योरी दी थी एटम की, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, who term the, who coined the term atom, तो ये डेमोक्राइटस ने दिया था, ठीक है। अब एटम्स की कंपोजिशन क्या है, इसमें क्या क्या होता है? प्रोटॉन्स होता है, इलेक्ट्रॉन्स होता है, न्यूट्रॉन्स होते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि प्रोटॉन्स पे कौन सा चार्ज होता है, न्यूट्रॉन्स पे कौन सा होता है और इलेक्ट्रॉन्स पे कौन सा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the Fertilizer Association of India established in. Fertilizer Association of India कब एस्टेब्लिश हुई थी? First, firstly Fertilizer Association of India करती क्या है? ये फर्टिलाइजर्स की प्रोडक्शन, इसकी मार्केटिंग, इसके यूजेस, इसकी सप्लाई को ये क्या करती है, मैनेज करती है। और ये Fertilizer Association of India establish हुई थी 1955 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फर्टिलाइजर में से पूछा जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, father of fertilizer chemistry. Fertilizer chemistry के फादर कौन है? तो इनका नेम क्या था? जस्टस वॉन लेविक इनका नेम था, ठीक है। इनको फादर ऑफ फर्टिलाइजर Chemistry कहा जाता है, because Chemistry में फर्टिलाइजर आपका अलग से टॉपिक है, तो यहाँ से ये दो, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फर्टिलाइजर के रिलेटेड, ठीक है। Father of fertilizer chemistry is Justus von Liebig. इसके साथ ही इनको एग्रीकल्चर Chemistry का फादर भी माना जाता है, इनको न्यूट्रिशनल फिजियोलॉजी का फादर भी माना जाता है, और साथ ही में फर्टिलाइजर Chemistry का फादर भी इनको माना जाता है। तो तीन क्वेश्चंस आपके, तीन से चार क्वेश्चन यहीं से निकल रहे हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which acid is found in oranges and lemons. Lemons और ऑरेंजेस में कौन सा एसिड पाया जाता है? Answer is citric acid.
भाई जितने भी हमारे पास सिट्रस फ्रूट्स हैं, खट्टे जितने भी हमारे पास फ्रूट्स हैं, इनमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। और सिट्रिक एसिड का मॉलिक्यूलर फार्मूला आपको पूछा जा सकता है, that is C six H eight O seven. Okay, next one is which acid is present in tamarind. तो टैमरिंड में कौन सा एसिड पाया जाता है? फर्स्टली यहाँ पे टैमरिंड एक ऑर्गेनिक, सॉरी टॉर्ट्रिक एसिड एक ऑर्गेनिक एसिड है और ये बहुत सारे फ्रूट्स में, बहुत सारे वेजिटेबल्स में पाया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ टैमरिंड में ही पाया जाता है, ये ग्रेप्स में भी पाया जाता है, ये बनानाज में भी पाया जाता है। टैमरिंड का आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सिट्रिक एसिड और टॉर्ट्रिक एसिड का फार्मूला, ठीक है। सिट्रिक एसिड का मैंने आपको बताया C six H eight O seven और टॉर्ट्रिक एसिड का C four H six O six. Okay, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। When was Dalton theory introduce? तो डाल्टन की थ्योरी कब इंट्रोड्यूस हुई थी? तो ये इंट्रोड्यूस हुई थी 1808 में। अब ये थ्योरी क्या कहती थी, डाल्टन की थ्योरी क्या कहती थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपके सिलेबस में है। तो डाल्टन की थ्योरी कहती थी कि मैटर जो है, हमारी सराउंडिंग जो है, ये बहुत सारे इन्फिनाइट टिनी पार्टिकल से मिलके बनी हुई है। छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, टिनी पार्टिकल्स, जिनको एटम्स कहा जाता है। और ये atoms take part in chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। कोई भी केमिकल रिएक्शन हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे सराउंडिंग में होती है, तो उसके लिए कौन पार्ट टेक पार्ट करता है, वो एटम्स करते हैं। और इसका एक और पॉस्टुलेट मैं आपको बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एटम्स आर इंडिविजुअल, एटम्स कभी भी ब्रेक नहीं हो सकते, ठीक है। और ये ना तो क्रिएट हो सकते हैं ना डिस्ट्रॉय हो सकते हैं। Atoms can neither be created not be destroyed, ठीक है ना। एनर्जी के लिए भी ये कंसेप्ट है और एटम्स के लिए भी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, who is considered as the father of atomic theory? Father of atomic theory किसे कहा जाता है? तो ये भी जॉन डाल्टन को ही कहा जाता है। यही सेम हमारा था, पिछला क्वेश्चन था कि डाल्टन थ्योरी इंट्रोड्यूस किसने करी थी, और यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी किसे कहा जाता है। मतलब अलग अलग वे में क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, ठीक है। ये भी जॉन डाल्टन ही थे और यही पॉस्टुलेट्स थे कि एटम इंडिविजुअल है और एटम टिनी, टिनी पार्टिकल से मिलकर बना है, दैट इज जिसे एटम कहते हैं, टिनी पार्टिकल से मिलकर बना है, दैट इज जिसे एटम कहते हैं, और ये केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। ओके, <clears throat> बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Condensation is the opposite process of, condensation एक अपोजिट प्रोसेस है किससे? एवेपोरेशन से। एक दूसरे के दोनों अपोजिट हैं, कंडेंसेशन एंड एवेपोरेशन। अब कैसे हैं? देखो, कंडेंसेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें गैस लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होती है। क्या होती है? गैस लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होती है। कैसे? ऐसे वाटर वेपर्स हैं एटमॉस्फेयर में, वाटर वेपर्स एटमॉस्फेयर में हैं, अब वो कूलिंग के दौरान जब उनको, जब वो कूल होते हैं तो वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, in the form of rain, तो उसे कंडेंसेशन कहा जाता है। एंड एवेपोरेशन इसका उल्टा है। एवेपोरेशन में क्या होता है, हमारे पास वाटर है, वाटर को जब हीट किया जाता है तो वो वेपर्स बन के एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं, तो गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो एवेपोरेशन के केस में क्या होता है कि लिक्विड गैस फॉर्म में कन्वर्ट होता है, वाटर गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है, that process is known as evaporation. I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। भाई यहाँ पे आपको ये चीज़ें समझ आ रही हैं, और अगर ये आपके लिए लग रहा है कि आपके लिए हेल्पफुल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The part of the earth that contains water, earth का वो पार्ट जिसमें वाटर होता है उसे क्या कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ईजी है, that is known as hydrosphere. Hydrosphere earth पे जितना भी वाटर रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसे हाइड्रोस्फीयर कहा जाता है, including ocean, ground water, surface water या एयर में जो वाटर है उसे क्या कहा जाता है? कंप्लीट जितना भी वाटर है उसे हाइड्रोस्फीयर कहा जाता है। और हमारे अर्थ सरफेस पे, हमारा अर्थ सरफेस पे वाटर कितना है? 71% तक है, ठीक है। सो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which substance is known as universal solvent. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। यूनिवर्सल सॉल्वेंट किससे कहा जाता है? यूनिवर्सल सॉल्वेंट वाटर को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? बिकॉज अगर बाकियों से कंपेयर किया जाए, बाकी, बाकी लिक्विड से कंपेयर किया जाए तो वाटर क्या करता है, ऑलमोस्ट हर सब्सटेंस को, हर एक लिक्विड को अपने आप में डिजॉल्व कर लेता है, ठीक है। सो ये हर एक लिक्विड, हर एक सब्सटेंस को यूनिवर्स में, यूनिवर्स के हर एक सब्सटेंस लिक्विड को ये अपने आप में डिजॉल्व कर लेता है, इसलिए इसको यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है, ठीक है। तो ये हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, इनको रिवाइज करते रहें और ये आपके लिए हेल्पफुल, कितने हेल्पफुल हैं आप कमेंट बॉक्स में बताएँ। और साथ में मैंने आपको एक क्वेश्चन भी यहाँ पे आपको पूछा गया है, वो भी कमेंट बॉक्स में बताएँ। अ, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज क्या होता है और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है वो भी पूछा जाता है, इसलिए कमेंट बॉक्स में वो भी बताएँ, ठीक है। इसके साथ ही अगर आप एसीसी एग्जाम, अ, के लिए बुक्स ऑर्डर करना चाहते हैं, न्यू बुकलेट्स चाहते हैं अपने एड्रेस पे, जो कि 3 या 4 डेज़ में आपके एड्रेस पे भेज दी जाएंगी और वहाँ से आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए भी आपको सिंपली सेम वही व्हाट्सएप करना है हमें 8120745966 पे, ठीक है। तो यहाँ पे चीज़ों को रिवाइज़ करते रहें बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपके लिए हम बना रहे हैं और साथ ही में आपके पास अभी 2 महीने का टाइम कंप्लीट बचा है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो आपके पास अभी भी 2 मंथ का टाइम है, तो आप यहाँ से 2 रिविजन्स बहुत ईजिली कर सकते हैं अगर आप हमारे साथ प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। बिकॉज एज यू नो कि सबसे ज़्यादा सिलेक्शंस ACC Deffence Academy से पिछली बार ही भी हुई हैं इस ACC 130 में। इनफैक्ट 110 रैंक के अंडर भी यहाँ से कैंडिडेट्स आए हैं, 2 से 3 कैंडिडेट्स। तो भाई अभी से सीरियस होकर प्रिपरेशन शुरू कर दो, अपने ऑफिसर बनने का सपना आप पूरा कर सकते हैं, ठीक है। सो किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब के लिए थैंक यू सो मच।